Good evening everyone. आज nifty 35 पॉइंट ऊपर खुला और 35 पॉइंट ऊपर खुलने के बाद मार्केट ने बड़ा अच्छा बाउंस बैक दिया, बड़ी अच्छी रिकवरी की, 80-90 पॉइंट बाज़ार प्लस हुआ और उसके बाद बाज़ार जो है वो अल्टीमेटली प्रीवियस डे की क्लोजिंग के आसपास ही बंद होता हुआ दिखाई दिया। तो सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगा आज की वीडियो में कि हमने लास्ट फ्राइडे की वीडियो में क्या डिस्कशन किया था आज के लेवल्स को लेके। तो जैसा कि मैं तीन सिनेरियो को हमेशा लेके चलता हूँ, if market open gap up, gap down and flat. तो इसमें से आज मार्केट में जो ओपनिंग हुई that is open gap up हुआ मार्केट। गैप अप के साथ हमने लेवल्स जो डिस्कस किए थे उन्नीस तीन सौ बीस हायर साइड पे एंड डाउन साइड पे उन्नीस दो सौ एक सौ पचास। डाउन साइड पे जो लेवल्स एक्सपेक्टेड जो हमने किए थे उसका मेन रीज़न ये था कि बाज़ार ऊपर जाके टिक नहीं पाएगा, यानी कि बाज़ार वापस से नीचे आके क्लोज कर सकता है। बट अभी अगर आप आज के ग्राफ देखेंगे तो मार्केट में कुछ ऐसा ही सिनेरियो देखने को मिला, लेकिन not exactly. अगर मैं बात करूं तो मार्केट उन्नीस तीन सौ के आसपास खुला, जबकि लास्ट प्रीवियस डे क्लोजिंग थी उन्नीस दो सौ पैंसठ की, राइट। पॉइंट is कि उन्नीस दो सौ चौवालीस के आसपास की क्लोजिंग थी, sorry, right, okay. So market दो सौ पचहत्तर दो सौ अस्सी के आसपास खुला स्पॉट और उसके बाद मार्केट ने उन्नीस तीन सौ सतासठ का लेवल टेस्ट किया। हमने हायर लेवल क्या डिस्कस किया, उन्नीस तीन सौ बीस, यानी कि मार्केट हमारा लेवल जो था expected level, this was the expected level उन्नीस तीन सौ बीस के आसपास, लेकिन मार्केट उन्नीस तीन सौ सतासठ के आसपास का हाई बना के आया। Anyways but I feel proud कि हमने जो डिस्कशन किया ओवरऑल मार्केट में नो डाउट वो लेवल्स देखने को नहीं मिले, हालांकि हायर साइड पे भी ब्रेकआउट्स देखने को मिला, लेकिन मार्केट का जो बिहेवियर है वो अगर आप नोट करेंगे तो वो सिमिलरिटीज़ देखने को मिलती है वहाँ पे जो हमने लास्ट डिस्कशन की। जैसा कि हायर साइड से हमारा ये एक्सपेक्टेशंस था कि मार्केट उन्नीस दो सौ, उन्नीस एक सौ पचास के लेवल के पास क्लोज कर सकता है, this was right. इसका मतलब हायर लेवल से बाजार टूट सकता है। अभी आज का अगर आप देखेंगे हायर लेवल से मार्केट जो है करीबन सत्तर अस्सी पॉइंट टूट गया नीचे जाते जाते। So this was the same expectations, जो हमने फ्राइडे की वीडियो में डिस्कशन किया था। तो ओवरऑल मेरा कहने का मतलब यहाँ पे ये है कि जो हम ये पैटर्न स्टडीज़ करते हैं, जो हम डेटा स्टडी करते हैं, ये कहीं ना कहीं आपको नेक्स्ट डे ट्रेडिंग में आपको हेल्प करते हैं। चलिए अब बात करते हैं पाँच मिनट, पंद्रह मिनट और तीस मिनट के चार्ट पैटर्न्स के बारे में कि आज मार्केट में किस तरीके का ट्रेंड देखने को मिला। जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में ही बताया कि गैप अप ओपनिंग के साथ बाज़ार खुला और बाज़ार धीरे धीरे 80-90 पॉइंट तक प्लस हो गया उन्नीस तीन सौ तिरसठ, बट उसके बाद बाज़ार, लेकिन मैं यहाँ पे आपको क्या दिखाना चाहता हूँ कि जैसा मैंने आपके आप आपके साथ एक वीडियो में शेयर किया है कि पाँच मिनट, पंद्रह मिनट और तीस मिनट के चार्ट्स में बहुत ज़्यादा डिफरेंस होता है और जितना बड़ा चार्ट आप बड़ा करके, जितने बड़े टाइम फ्रेम के साथ आप चार्ट को देखेंगे उतनी ज़्यादा क्लैरिटी आपको होती है ड्यू टू ट्रेडिंग आवर्स। अब यहाँ पे अगर आप देखें तो बहुत सारी पॉजिटिव कैंडल यानी कि ग्रीन कैंडल्स बनती हुई दिखाई दी हमें दो बजे तक के ट्रेडिंग सेशन में। यस, ऐसा ही कुछ हमें पंद्रह मिनट के, आज थर्टी मिनट के भी चार्ट टाइम फ्रेम में हमें ऐसा ही कुछ देखने को मिला। पॉइंट is कि कई बार मार्केट जब जिगजैग पैटर्न में काम कर रहा होता है तो आपको बहुत सारी रेड कैंडल्स भी दिखाता है, तब आप अपनी पोजीशन को फटाक से एग्जिट कर देते हो। So my concern is only here कि आप 30 मिनट्स 15 मिनट के चार्ट फ्रेम को भी साथ में ट्रैक कीजिए ताकि आपको सही तरीके से गाइडेंस मिल सके ड्यूरिंग ट्रेडिंग आवर्स। नाउ इसके बाद आज की मार्केट में जो स्टॉक्स सपोर्टिव इंडेक्स थे that is H D F C bank, Larsen, Mahindra and Mahindra, Power Grid and Axis bank. अगर मैं बात करूं डाउन साइड पे जो ब्लू चिप कंपनीज थी उसमें Reliance industry, Adani enterprises, ITC, Titan और इन्फोसिस का खराब प्रदर्शन रहा। Overall bank Nifty closing good with 263 up points. So अगर मैं FII और DII के डेटा के बारे में बात करूं तो FII का डेटा तेरह सौ तिरानवे करोड़ की नेट सेलिंग, DII बारह सौ चौंसठ करोड़ का बाइंग। तो नेट सेल में अगर हम देखें तो कुछ खास फिगर्स यहाँ से देखने को नहीं मिल रही। उसका सबसे बड़ा एक मेजर रीज़न ये भी हो सकता है कि इस हफ्ते एक्सपायरी है इकतीस अगस्त को, यानी कि थर्सडे को। अब बात करते हैं थोड़े बड़े टाइम फ्रेम के बारे में। उन्नीस तीन सौ का मेजर सपोर्ट एरिया जो nifty में देखने को मिल रहा है उसी के आसपास nifty क्लोजिंग दे रहा है। तो मार्केट यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा रिस्की है। थोड़ा शॉर्ट टर्म के लिए पोजीशन बनाना कहना बहुत मुश्किल है कि यहाँ पे बाज़ार कर क्या सकता है। ना तो बाज़ार यहाँ से ऊपर जा रहा है और ना ही बाज़ार यहाँ से डाउन साइड पे ज़्यादा देखने को मिल रहा है।
मे बी बाज़ार शायद एक्सपायरी की वेट कर रहा है, उसके बाद बाज़ार का असली रुख देखने में पता लगेगा कि क्या बाज़ार का ट्रेंड आगे रह सकता है। मीनवाइल मैं आपको यही कहूँगा कि ये जो आ, हमने टॉप लेवल से जो ट्रायंगल ड्रॉ किया है और इसके बॉटम में जो कैंडल क्लोज होती हुई नज़र आ रही है, ओवरऑल पिक्चर यहाँ पे बियरिश ही नज़र आ रही है nifty में, कुछ भी यहाँ पे पॉजिटिव ऐसा कुछ चार्ट में नहीं दिखाई दे रहा है। ओवरऑल अगर आप इंट्राडे में भी इस तरह का चार्ट स्टडी करते हैं तो आप वहाँ पे भी I hope आप वहाँ पे भी सेलिंग ही एक्सपेक्टेड करके चलेंगे। चलिए ये देखिए, आपको यहीं से कुछ आपको आइडिया लग जाएगा कि मार्केट करना क्या चाहती है। ओवरऑल जो पोजीशन है बाजार की, that is down side. Okay, so what would be the next level we can see in next trading session. So आज का हाई उन्नीस तीन सौ छियासठ, आज का लो उन्नीस दो सौ पचपन, और अगर हम बात करें उन्नीस तीन सौ के आसपास मार्केट की क्लोजिंग देखने को मिली। अब थोड़ा सा मैं यहाँ पे ओवरव्यू देना चाहूँगा 28 सितंबर के फ्यूचर के बारे में। अगर आप देखें तो दो दिन का हाई सेम, पिछले दिन के हाई से सेलिंग, उन्नीस चार सौ इक्कीस फ्यूचर ने क्लोजिंग दिया। उसके अलावा वॉल्यूम्स 33% राइज हुए, open interest 28% राइज हुए। मार्केट गिर रहा है, open interest राइज हो रहे हैं, इट मीन्स कि मार्केट जो है वो बेरिश मोड में धीरे-धीरे जा रहा है। ओके, सो नाउ क्या नेक्स्ट लेवल एक्सपेक्टेड रहेंगे मार्केट में? सबसे पहले बात करना चाहूँगा कि ओवरऑल मार्केट का मोमेंटम क्या एक्सपेक्टेड है। So overall the trend is bearish looking. अगर हम बेरिश सिंपली डाल देते हैं तो इट मीन्स कि हम कंफर्म्ड है, but this is probability. Okay, so follow the rules of sell on rise. Buy on dip हमने यहाँ से काट दिया है क्योंकि मार्केट का ट्रेंड जो है वो डाउन, डाउन साइड पे लग रहा है। देन अब हम बात करते हैं कि मार्केट अगर गैप डाउन खुलता है तो क्या लेवल एक्सपेक्टेड रहेंगे। If market open gap down then it may test down side. उन्नीस तीन सौ बाजार बंद हुआ है, देन डाउन साइड पे वी कैन एक्सपेक्ट उन्नीस दो सौ, दो सौ दस, दो सौ बीस एंड हायर साइड देखिए मार्केट में कोई ज़्यादा बड़ा मोमेंटम यहाँ से लग नहीं रहा है। ओवरऑल अगर आप देखेंगे पिक्चर तो सत्तर अस्सी पॉइंट, एटी नाइन्टी पॉइंट मैक्सिमम फिलहाल as of now. So higher side पे उन्नीस तीन सौ बीस in condition of if market open gap down. If market open gap up तीन सौ से अगर मार्केट फॉर एग्जांपल तीन सौ पच्चीस, तीन सौ तीस के आसपास खुले तो क्या हो सकता है? Then again it may test higher side उन्नीस तीन सौ साठ एंड डाउन साइड ज़्यादा ऊपर मार्केट नहीं लग रहा है उन्नीस दो सौ पचास। If market open flat then again it may be seen within the range उन्नीस ढाई सौ, उन्नीस साढ़े तीन सौ। So overall the picture is market अगर गैप अप खुलता है, फ्लैट खुलता है उन्नीस ढाई सौ, साढ़े तीन सौ, एंड अगर मार्केट डाउन खुलता है तो हमें हायर लो साइड पे बनते हुए दिखाई देंगे एंड लो लोअर साइड पे बनते हुए नजर आएंगे, तो वहाँ पे लेवल उन्नीस दो सौ दस, दो सौ बीस का एक्सपेक्टेड रहेगा। So this is all about my side today. Please keep learning, keep watching my videos and share and subscribe my videos. Thank you so much and please अपने भी व्यूज़ आप शेयर करते रहिए कमेंट बॉक्स में। Thank you, thank you, have a great day.